नमस्कार दोस्तों, काले पानी की सज़ा का नाम सुनकर अच्छों अच्छों की रूह कांप जाती है, इसलिए क्योंकि काले पानी की सज़ा को बेहद ही खौफनाक माना जाता था। तो दोस्तों, क्या आप जानते हो काले पानी की सज़ा क्या होती है, यह कब दी जाती थी और क्यों दी जाती थी? और अगर आप नहीं जानते हो तो कोई बात नहीं, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। काले पानी की जेल भारत से हजारों किलोमीटर की दूरी पर आज के अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर में बनी थी, जहां पर चारों ओर पानी ही पानी था। यहां पर मूल रूप से भारत की आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लेने वाले स्वतंत्र सेनानी को सजा देकर भेजा जाता था और साथ ही साथ उन्हें बेड़ियों में जकड़ कर रखा जाता था। चारों ओर समुद्र में पानी होने की वजह से यहाँ से कोई भी कैदी भागने में कामयाब नहीं हो पाया। यह पूरा क्षेत्र बंगाल की खाड़ी के तहत आता है। माना जाता है कि जो भी यहाँ पर गया वो लौटकर कभी नहीं आया। दोस्तों, अंग्रेजों को इस जेल का बनाने का विचार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद आया था। अंग्रेजों ने यह जेल इसलिए बनवाई थी क्योंकि वह स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ने वाले हर एक व्यक्ति को ऐसी जगह भेजना चाहते थे जहां से वो भाग ना सके। यह जेल सात हिस्सों में फैली हुई थी। कैदी को अलग अलग सेल में रखने का मकसद यह था कि वह भारत की आजादी को लेकर कोई भी योजना न बना सके। दोस्तों, क्या आपको पता है यह जेल उन्नीस सौ छह में बनी थी। इस जेल का निर्माण कार्य अठारह सौ छियानवे में शुरू किया गया था। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि इस जेल को बनाने का विचार अंग्रेजों के मन में अठारह सौ सत्तावन में आया था, लेकिन इस जेल का मैप और इस जेल के लिए नीति बनाने में अंग्रेजों को चालीस साल लग गए। इस जेल में तीन मंजिल वाली सात शाखाएं बनाई गई थी और इस जेल में टोटल छह सौ छियानवे कमरे थे और हर कमरे में तीन मीटर की ऊंचाई पर एक खिड़की भी लगाई गई थी। अगर कोई भी कैदी चाहता तो वहां से खिड़की को तोड़कर आसानी से भाग सकता था, पर जैसे कि हमने आपको अभी बताया था कि इस जेल के चारों तरफ पानी ही पानी था, तो कोई भी कैदी यहाँ से भाग नहीं पाया। दोस्तों, उस समय भी इस जेल को बनाने में पांच लाख सत्रह हजार रुपए की लागत आई थी। इस जेल का मुख्य भवन लाल ईंट से बनाया गया था। इस जेल में जो ईंट लगाई गई थी वह भारत से नहीं आई थी, वह ईंट बर्मा से मंगाई गई थी, जो कि आज म्यांमार के नाम से जाना जाता है। इस जेल के सात शाखाओं के बीच एक टावर लगाया गया था। इस टावर से ही सभी कैदियों पर नजर रखी जाती थी। दोस्तों, अब आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि क्या इस जेल से कोई भाग पाया, तो इस सवाल का जवाब ना में है। कुछ रिपोर्ट के अनुसार इस जेल से दो सौ अड़तीस कैदियों ने भागने की कोशिश की थी, पर वह सभी कैदी पकड़े गए और सतासी लोगों को भागने के जुर्म में फांसी पर लटका दिया गया। ऐसे ही अंग्रेजों का काले पानी की जेल के अंदर अत्याचार चलता गया। फिर एक दिन ऐसा आया जब जापानी शासकों ने अंडमान पर उन्नीस सौ बयालीस में कब्जा कर लिया, वहां से अंग्रेजी शासकों को भगा दिया और उसी समय जापान के शासकों ने जेल की सात शाखाओं में से दो शाखाओं को नष्ट कर दिया था। सेकंड वर्ल्ड वार खत्म होने के बाद उन्नीस सौ पैंतालीस में यहाँ पर अंग्रेजों ने दोबारा से कब्जा कर लिया था। दोस्तों, भारत को आजादी मिलने के बाद इस जेल की दो और शाखाओं को नष्ट कर दिया गया। बची हुई शाखाओं में यहाँ पर उन्नीस सौ तिरसठ में गोविंद वल्लभ पंत अस्पताल खोला गया था। वर्तमान में यहाँ पर पाँच सौ बेड वाला अस्पताल है और चालीस डॉक्टर यहाँ पर सेवा करते हैं। यह थी दोस्तों काले पानी की सजा और काले पानी की जेल की पूरी जानकारी। तो दोस्तों, कमेंट में जरूर बताएं आपको यह वीडियो कैसी लगी और आप जिस भी टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं कमेंट में जरूर लिखें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।